पशुपालन के syllabus के पार्ट बी में बड़ा बदलाव। दोस्तों यहां पे अब जो देखेंगे कि पशु परिचर जो 2024 की भर्ती है इसमें बहुत बड़ा बदलाव हो गया है। अब आगे क्या होगा और पहले syllabus क्या था, अब क्या हो गया है, पहले हमने क्या पढ़ा, क्या छोड़ें, क्या पढ़ें, बहुत बड़ी दुविधा में फंस गए हैं सभी छात्र। तो उन सभी का डाउट दूर करने के लिए, उन सभी का कंफ्यूजन दूर करने के लिए मैं लेकर के आया हूं ये एक डिटेल वीडियो। जी हां दोस्तों, आप देख रहे हैं कि पशु परिचर 2024 पशुपालन के syllabus में बड़ा बदलाव। पहले syllabus क्या था जिसका वेटेज 45 क्वेश्चंस का था, लेकिन अब syllabus क्या हो गया, क्या से क्या हो गया देखते ही देखते। तो चलिए पूरा डाउट क्लियर करते हैं, बने रहिए वीडियो के अंत तक। देखिए दोस्तों, यहां पे सबसे पहले शुरू करूंगा कि पहले जो है syllabus पूर्णांक 45, यानी यहां से टोटल कितने क्वेश्चन आने वाले थे, 45 क्वेश्चन आने वाले थे। यहां देखा जाए तो पहले पार्ट ए और पार्ट बी अलग अलग थे, लेकिन फाइनली बोर्ड ने अभी ये फाइनल डिसीजन जो कि पशुपालन विभाग और बोर्ड के सदस्यों की बैठ करके मीटिंग हुई थी मंत्री जी के साथ, और उससे ये निचोड़ निकल करके आया है जो syllabus है। दोस्तों पहले देखो भर भर के syllabus था, तो उसके क्वेश्चंस देखें तो 45 थे। अब syllabus को छोटा कर दिया गया है तो नो डाउट क्वेश्चंस भी कम आएंगे, तो आपको कहीं घबराने की आवश्यकता नहीं है। अब तक जो आपने पढ़ा है वो जरूर आपका काम आएगा कहीं ना कहीं। देखिए किस तरीके से यहां मैं सबसे पहले ये बात क्लियर कर देता हूं कि पहले अब तक आपने जो पढ़ा है उसमें से कौन सा जो चैप्टर है आप स्किप कर सकते हैं। तो देखो पशुपालन से संबंधित विभिन्न निम्न बिंदुओं का सामान्य ज्ञान। दोस्तों सामान्य ज्ञान के बारे में तो इसमें भी लिखा हुआ है, लेकिन वो जब आप देखोगे ये चार तीन पेज का जो syllabus है उसके फर्स्ट ही फर्स्ट जगह पे लिखा है पशुपालन का सामान्य ज्ञान, जिसमें देसी नस्लें, कृत्रिम गर्भाधान, बधियाकरण, संकर प्रजनन, दुग्ध दोहन, दुग्ध श्रावण काल, दुग्ध उत्पादन, पशु कुक्कुट प्रबंधन, जैविक अपशिष्टों का निस्तारण, संतुलित पशु आहार, चारा फसलें, चारा चारागाह विकास, स्वस्थ बीमार पशु की पहचान, परजीवी रोग, पशुओं में टीकाकरण, पशुधन प्रसार। पशुधन प्रसार तो आप यहां से कंप्लीटली अब छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। भेड़ बकरियों का स्वास्थ्य कैलेंडर, ऊन, मांस, दूध, अंडे का उत्पादन, उनमें स्थान, प्रति व्यक्ति उपलब्धता, ऊन कतरन, भार ढोने वाले पशु, वर्मी कंपोस्ट, चमड़े हड्डियों का उपयोग, पशुओं की उम्र ज्ञात करना, पॉलीथीन से होने वाली हानियां, ऐसे जो है ना इन टॉपिक्स को अब आप छोड़ सकते हैं। पशु का बीमा, पशु करे करते समय रखी जाने वाली सावधानियां। देखो पशु मेले अभी भी आपको ध्यान रखना है, पशु मेले अभी भी ध्यान रखने हैं। गौशाला प्रबंधन, साफ सफाई का महत्व, गोबर मूत्र, मतलब कुल मिलाकर के देखें तो syllabus भरा पड़ा था, लेकिन अब देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ आपको क्या देखने को मिलेगा कि जंतुओं में जनन। दोस्तों ये नया एड हुआ है, पहले नहीं था। दूसरा है जंतुओं में पाचन, ये भी नया एड हुआ है, पहले नहीं था। और जंतुओं में श्वसन, ये तीनों चीज जो है, तीनों टॉपिक नए एड हुए हैं, ये आपको ध्यान रखना है।
फिर आपको ये बड़ा कंफ्यूज में डाल रहा है कि आधुनिक विश्व में चरवाहे, ये नया एड हुआ है। और जो चौथा पॉइंट है वन्य जीव प्राणी जीव संसाधन, ये भी नया एड हुआ है। इनका भी अभी बताऊंगा क्या मामला है। दोस्तों पशुओं में मैं आपको बताऊं, ये जो syllabus है दिखाई देने को इतना बड़ा था, syllabus में 50% जो आपका मुख्य रूप से टाइम वेस्ट कराता है वो पशुओं के रोग और पशुओं की नस्लें दोनों यहां पर दी हुई है। आप मेरी आंखों से देखने का प्रयास कीजिए, आपको कतई घबराने की आवश्यकता नहीं है। जो मेहनत आपने करी थी वो यहां काम आएगी। देखें कैसे प्रमुख रोग, दोस्तों प्रमुख रोग में अब सारे रोग आएंगे, वायरस जनित, जीवाणु जनित, परजीवी जनित, जितने भी जो सामान्य सामान्य रोग हैं वो सारे यहां पर आने वाले हैं। इनकी विशेषताएं दोस्तों, रोगों की विशेषताएं नहीं, ये जंतुओं की विशेषताओं की बात कर रहा है। अंग्रेजी में जाओगे तो यहां लिखा है करैक्टरिस्टिक्स, रोग के सिम्टम होते हैं, लक्षण होते हैं, लेकिन यहां करैक्टरिस्टिक्स किसके हैं? जंतुओं के करैक्टरिस्टिक्स। दोस्तों जंतुओं के करैक्टरिस्टिक्स का मतलब क्या है? जंतु का करेक्टर कैसे पहचानोगे? करैक्टरिस्टिक्स किसके सींग हंसियाकार है, किसके कान पत्ती जैसे लटके हुए हैं, यानी यहां से क्या आएगी? नस्लें आएगी दोस्तों। तो नस्लों का ये छुपा हुआ जो है इसको पढ़ना ध्यान से। यहां कोमा लगा के लिखा है विशेषताएं मतलब करैक्टरिस्टिक्स, यानी देखो जंतुओं में जनन, जंतुओं में पाचन, जंतुओं में श्वसन, जंतुओं में प्रमुख रोग, जंतुओं में विशेषताएं, जंतुओं में विशेषताएं, करैक्टरिस्टिक्स ऑफ एनिमल्स, क्या करैक्टरिस्टिक्स होंगे, किसके कैसे लक्षण, कौन सी गाय कैसी दिखती है, कौन सी भैंस कैसी दिखती है, यहां से आपको कंप्लीट जो है नस्लें मिलने वाली है और आपने सारी नस्लें पढ़ रखी है। बात करता हूं आवास की, तो दोस्तों आवास भी आपको पढ़ा रखा है बड़ा अच्छे से, इंटेंसिव सिस्टम, एक्सटेंसिव सिस्टम, और भी इसमें आपको कई दे रखा है, टेल टू टेल और जो भी सिस्टम है फेस टू फेस, और कई सारी चीजें यहां पर करा रखी है जानवरों की। यहां देखिए संरक्षण वाला जो टॉपिक अगर थोड़ा सा देखेंगे तो संरक्षण टॉपिक को आप कैसे जानवरों का संरक्षण कर सकते हैं, अंग्रेजी में देखें तो उसको नाम दे रखा है कंजर्वेशन। दोस्तों कंजर्वेशन आपको पता है एनिमल्स में जो कंजर्वेशन मुख्य रूप से देखें उनका किया जाता है जिनमें मतलब क्या हो जाए, उनकी बहुत ही डाउन चली जाए उनकी संख्या। यहां मुख्य रूप से देखें तो दो तरीके का होता है, एक्स सीटू कंजर्वेशन और इन सीटू कंजर्वेशन। नाम आपने कहीं ना कहीं ज्योग्राफी में सुना होगा। दोस्तों यहां और बात करते हैं, मुख्य जो अगला टॉपिक आपको देखने को मिल रहा है पशु उत्पादकों का पोषक मान। दोस्तों यहां भी लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि पशु उत्पादकों का पोषक मान, अरे अंग्रेजी में पढ़ो एक बार, nutritive value of animal products. दोस्तों एनिमल के क्या क्या प्रोडक्ट्स हो सकते हैं? अरे भैया हमने तो एनिमल के प्रोडक्ट अच्छे से पढ़े हैं ना, दूध हो गया। सर दूध में क्या पूछेगा? अरे भैया दूध में प्रोटीन कितना है, दूध में यहाँ देखें तो यहाँ दूध में मुख्य रूप से जो आपका देखा जाए फैट कितना है। इसके अलावा और क्या आ जाएगा सर? मांस आ जाएगा रे। मांस के अंदर उसमें क्या क्या न्यूट्रिटिव वैल्यूज है, न्यूट्रिटिव वैल्यू पूछा है तो हड्डियों में कौन सी न्यूट्रिटिव वैल्यू मुख्य रूप से देखेंगे तो एनिमल वो बाई प्रोडक्ट के रूप में आएगा, लेकिन यहाँ प्रोडक्ट की बात कर रहा है तो दूध हो गया, मांस हो गया, जैसे अंडा हो गया, जैसे ऊन के बारे में बात कर लेगा। तो ये जो है ना प्रोडक्ट्स एनिमल के, इनके बारे में बात कर रहा है, मतलब वही चीज घूम फिर के आ गई, कौन सी वाली जो यहां आपके दिए हुए थे ना ऊन वाला, प्रति व्यक्ति दूध, अंडा, मांस की इनकी उपलब्धता प्रति पशु उत्पादकता कितनी है। अब एक शब्द आता है एनिमल एग्रीकल्चर। दोस्तों जो एनिमल एग्रीकल्चर यानी कि जो पशु कृषि है ये क्या है? दोस्तों मुख्य रूप से देखा जाए तो बड़े जो विकसित देश है उनमें animal agriculture particular word use किया जाता है किसके लिए? जो जंतुओं की, जो जंतुओं के जो उत्पाद है, जंतुओं से अपन क्या-क्या उत्पाद प्राप्त करते हैं उसे कहते हैं एनिमल एग्रीकल्चर। मुख्य रूप से उसके लिए वर्ड यूज किया जाता है। तो यहां दो चीज निकल करके आती है, एक तो एनिमल एग्रीकल्चर से मतलब अपन क्या-क्या दूध कितना उत्पादन हो रहा है, अंडा उत्पादन में क्या स्थिति है, कितना मांस उत्पादन हो रहा है, तो ये सब चीजें अपन पहले ही पढ़े हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा एनिमल एग्रीकल्चर में क्या रिलेट कर सकता है, चारे वगैरह से रिलेट कर सकता है, चारा फसलों से भी, तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो भी अपन ने कंप्लीट कर रखा है, तो कोई समस्या नहीं है। फिर दोस्तों बात आती है पोल्ट्री फार्मिंग। तो पोल्ट्री फार्मिंग वर्ड यूज किया है तो पोल्ट्री फार्मिंग वर्ड, पोल्ट्री यानी मुर्गी पालन जो है ये भी अपन ने अच्छे से कवर करा है। मुर्गी की नस्लें देखी है, सामान्य शब्दावली देखी है, उसका हाउसिंग सिस्टम तक अपन ने देखा है। थोड़ी बहुत अंडे की संरचना है वो देख लेंगे, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब भाई साहब जो अगले दो टॉपिक है, आधुनिक विश्व में चरवाहे इत्यादि, इसके अलावा देखो आधुनिक विश्व में चरवाहे कोई मुश्किल टॉपिक नहीं है रे। देखो चरवाहे कौन है, राजस्थान में राइका है, इधर आप जाओगे महाराष्ट्र वाली साइड, एमपी वाली साइड बंजारे हैं, पूर्वी राजस्थान में भी बंजारे आपको दिख जाएंगे। इधर आप जाओगे जम्मू की तरफ तो गुज्जर बकरवाल जो है, है ना। यहां देखोगे हिमाचल और ये जो है ना उत्तराखंड वाला जो एरिया, तो यहाँ भोटिया गुज्जर ये सब मिलेंगे। इसके अलावा देखो साउथ में जाओगे तो कुरुमा, कुरुबा, गोल्ला ये सब आपको देखने को मिलेंगे। गुजरात के नीचे की तरफ महाराष्ट्र में पहुंचोगे तो यहाँ धनगर या धनगर मिलेंगे। तो दोस्तों ये जब है ना, और इधर पूर्वी भारत में मोनप्पा मिलते हैं। तो ये जो गडरिये है ना, इनके बारे में जानकारी ले रहा है कि किस तरीके से जो पशु है उसका देखो यहां से क्या शब्द निकल के आ रहा है सामने कि शेफर्ड्स इन मॉडर्न वर्ल्ड, यानी कि जो पशुओं को चराने वाले, अरे गडरिये की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है? गडरिये की बात कर रहा है। तो अलग अलग आधुनिक मतलब अभी अपन देखें तो ऐसा नहीं है केवल अपने राजस्थान में भेड़ बकरियां झुंड में पाली जा रही है। अरे भैया गड्डी बकरवाल, आपको पता है बकरवाल नोमेडिक ट्राइब है, यानी कि जनजाति है बकरवाल, जो कि वहां पे बकरवाल नस्ल को पालती है, गड्डी नस्ल को पालती है गड्डी जनजाति। तो इस तरीके से ही जो नोमेडिक ट्राइब्स है, अलग अलग जनजातियां जो है इनको मुख्य रूप से पाल रही है। या अपने राजस्थान में भी कहते हैं जंतु पालक या ऊंट पालक, जैसे रेबारी हो गए, रायका हो गए। तो ये सब अपने को इसके अंदर पढ़ने कोई मुश्किल टॉपिक नहीं है दोस्तों, बहुत ही आसान टॉपिक है। लेवल टेंथ लेवल का है तो आप समझ सकते हैं बहुत ही आसान टॉपिक है, कहीं घबराने की आवश्यकता नहीं है। हिम्मत है मर्दा मदद है खुदा, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आप लोगों को। उत्कर्ष आपके साथ है, आज तक उत्कर्ष बेस्ट करता आया है, इस बार भी अपना बेस्ट देगा, आप बिल्कुल ना घबराएं, हर कदम कदम पर आपके साथ हैं हम। वो कहते हैं ना, जीत जाएंगे जंग हम तू अगर संग है। बिल्कुल उत्कर्ष आपके संग है, आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है दोस्तों। यहां बात करें wild animals and their life, wild life resources. अरे सर अब तो हमें क्या करना पड़ेगा, जंगली जानवर पढ़ने पड़ेंगे क्या? अरे हवा मत बनाओ भैया, वन्य प्राणी जीवन, उनका जीवन संसाधन। अरे भैया काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है, है ना, टाइगर प्रोजेक्ट कब स्टार्ट हुआ, ये सब चीजें इसमें आने वाली है। अपने राजस्थान में घड़ियाल से संबंधित पूछ लेगा, कहाँ जो घड़ियाल आपको देखे जाएंगे। कोई दिक्कत नहीं है भैया, कोई दिक्कत नहीं है। चूरू में ताल छापर अभ्यारण्य है भैया, बताओ वहां कौन मिलेगा अपने को। तो सिंपल सिंपल चीजें हैं जो जीके में आप पढ़ते हैं ऑलरेडी ज्योग्राफी के अंदर, लेकिन पशुपालन में भी इनको देखने वाले हैं अपन, बिल्कुल नेस्त नाबूद कर देंगे दोस्तों। और मुख्य रूप से आप देखें तो पशुपालन देखो, मेरे हिसाब से देखें तो इसकी तुलना में ये जो syllabus है, ये syllabus लोड मात्र आप देखें तो 35 घंटे का पूरा syllabus है। अगर मेरे अकॉर्डिंग देखें तो मात्र 35 घंटे का syllabus है। और ये syllabus देखें तो कम से कम ये जो है 100 आवर्स से ऊपर लेता है। तो आप सोच के देखो इससे जस्ट कितना कर दिया, एक तिहाई syllabus कर दिया। यहां आपको 45 मार्क्स मिल रहे थे और यहां आपको अब कितने मार्क्स मिलेंगे, 25 मार्क्स मिलने वाले हैं। तो ये तो बहुत अच्छी बात हुई है भैया, syllabus तो 1/3 कर दिया। तो कहां दिक्कत आ रही है, कहां दिक्कत आ रही है? कोई दिक्कत नहीं, नो टेंशन। ऐसी विपरीत परिस्थितियों में जो अपने पैर जमाए रखेगा इस एग्जाम के युद्ध रूपी मैदान में, वही दोस्तों जंग जीतेगा। ये आपको ध्यान रखना है। वही दोस्तों क्या जीतेगा, ये जंग को जीतेगा। मैं कह रहा हूं अब कहीं आपको राजनीति में पढ़ने की जरूरत नहीं है।
आप स्टूडेंट हो, आपका काम होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करना, बाकी क्या syllabus जारी हो रहा है, किसकी टेंशन लेनी नहीं लेनी, वो काम हमारा है। टेंशन लेना हमारा काम है, आपका काम है पढ़ाई करना। आप सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करो मेरे दोस्तों, अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करो और उसी में जुट जाओ। उसकी आपकी ये जो जर्नी है इसमें सहायता उत्कर्ष आपके साथ कदम कदम पर खड़ा है, बिल्कुल आपके कंधों से कंधा मिला करके बिल्कुल आपको आगे की तरफ, आपकी मंजिल की तरफ पुश करने के लिए उत्कर्ष खड़ा है। कोई डाउट यहां नहीं है। जंतुओं में जनन सर थोड़ा क्लियर कर दो। जनन में कुछ नहीं दोस्तों, जनन में अपने को मादा जनन तंत्र, नर जनन तंत्र देखना है, कैसा गर्भाशय कौन से जानवर में होता है ये देख लेंगे, कौन सी ओवरी से जो अंडाणु है मुख्यतः रिलीज होता है, इसका अपवाद कहीं देखने को मिलता है क्या, किसकी ओवरी पे फोसा पाया जाता है यानी गड्ढा पाया जाता है। ये आठ दस पंद्रह जानकारी जो है, हार्मोन कौन कौन से जिम्मेदार होते हैं, ऊजेनेसिस क्या होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है, ये कुछ सिंपल चीजें यहां आने वाली है। इसके अलावा पाचन के अंदर देखें और श्वसन के अंदर, श्वसन में आपको पता है जंतुओं में आप पढ़ते ही हैं, श्वसन जो है मनुष्य के अंदर वही जानवर में है। जानवर में भी जो है एल्वियोलाई तक यहां से नासिका छिद्र से शुरू होकर के यहां पर आपकी जो है श्वास नलियों, ट्रेकिया वगैरह से होते हुए, है ना, श्वसनी श्वसनिकाओं से होते हुए अंत में क्या है वायु कूपिकाओं तक पहुंच जाते हैं। ये पूरा श्वसन तंत्र है। और वायु कूपिकाओं में आपको पता है ऑक्सीजन का आदान प्रदान होता है। ऑक्सीजन जो है वो ब्लड में जाती है, ब्लड को शुद्ध कर देती है और ब्लड से CO2 वापस वायु कूपिकाओं में आती है और उसे बाहर निकाल देते हैं। ये जो मामला है, क्या इसका चक्र रहने वाला है, क्या साइकिल है, वो इसमें देखने वाले हैं। और पाचन मतलब डाइजेशन, अपन ने जो चीजें खाई उनका डाइजेशन कहाँ हो रहा है, कौन सा प्रोडक्ट बन रहा है, वीएफए वाष्पशील वसीय अम्ल, वोलेटाइल फैटी एसिड, इनके बारे में जानकारी मैंने वैसे ही आपको रोगों के अंदर दे रखी है, पाचन तंत्र के रोगों के अंदर, है ना। तो दोस्तों कहीं कोई घबराने वाली बात नहीं है। रुमंथी में देखें तो पाचन रुमन में कितने पार्ट है, चार पार्ट है। शूडो रुमंथी में कितने हैं, तीन पार्ट है। तो कुछ ऐसी बेसिक जो जानकारियां हैं वो भी इसमें शामिल होने वाली है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, सामान्य शब्दावली, नस्लें, रोग, सामान्य शब्दावली और नस्लें किसी भी सूरत में नहीं छोड़नी है दोस्तों। ये बिल्कुल जो है पशुपालन का बेसिक है और इस बेसिक के बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। और मैं तो कह रहा हूं दोस्तों, आपका ये देखिए पार्ट ए कितना हल्का हो गया, उसका बर्डन देखो कितना हल्का हो गया। अरे मैथ में आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ पढ़ के, त्रिकोणमिति पढ़ पढ़ के आप बावड़े हो रहे थे, अब कोई हेडेक नहीं। मैथ का syllabus देखो आप उठा के, बहुत ही सिंपल syllabus मैथ का हो गया आपके सामने। और दोस्तों यहां से बात बता दूं आपको, अगर आपने ठान लिया, ठान लिया तो जीत आपकी पक्की है, ठान लिया तो दोस्तों जीत आपकी पक्की है। मैं बार बार कहता हूं कि जो तुम चाहो पा सकते हो, तुम अगर चाहो तो मरु में पुष्प खिला सकते हो, जो चाहो तुम पा सकते हो। और दोस्तों ये तो चंद चार लाइन syllabus की है, इनमें जो गागर में सागर भरता है वो लास्ट में इत्यादि लिखा हुआ है। लास्ट में क्या लिखा हुआ है दोस्तों? ये जो इत्यादि लिखा है ना, ये इत्यादि गागर में सागर भरता है। तो इत्यादि के लिए आपको क्या करना है, जो बेसिक जनरल नॉलेज यहां से आपका था उसको आपको क्लियर रखना है और उसको आपको कंटिन्यू लेके चलना है। अब ज्यादा फोकस उस पर नहीं करना, मुख्य फोकस इन्हीं टॉपिक्स पे रखेंगे, लेकिन फिर भी एक रिवीजन जो है उसका देखते रहना कभी-कभी, ताकि आप जो कहते हैं ना syllabus से बाहर, क्योंकि ये इत्यादि में क्या-क्या आने वाला है, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन ये जो है मोटा मोटा आपका syllabus कवर है, इसमें बस नस्लें जरूर ऐड कर लेना। मैं कह रहा हूं ये विशेषताएं यानी ये जो करैक्टरिस्टिक्स है ये किसको बता रहा है, ये नस्लों को बता रहा है। साथ ही साथ पशुपालन का सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान में दोस्तों शब्दावली आती ही आती है, शब्दावली सामान्य ज्ञान में आती ही आती है। ठीक है दोस्तों, तो ये syllabus से रिलेटेड आपका सारा कंफ्यूजन मैं दूर कर चुका हूं। अब अपनी पढ़ाई पे लग जाइए। जल्दी ही ये वाले जो टॉपिक है दोनों टॉपिक लेकर के इस संडे को आ रहा हूं, दोनों तीन और चार नंबर वाले टॉपिक खलास करा दूंगा। मैराथन क्लास लेकर के आ रहा हूं इस संडे को पांच बजे, बिल्कुल खलास कर देंगे। उत्कर्ष आपके साथ हर कदम पे खड़ी है, आपको कहीं डरने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, जुटे रहो, लगे रहो, बेस्ट ऑफ लक।